अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो ये सुबह का टाइम है, वॉशिंग मशीन मैंने लोड कर दी है। मैं सुबह जल्दी ही वॉशिंग मशीन लोड कर देती हूँ और फिर जब ये कंप्लीट हो जाता है राउंड तो फिर उसको मैं ड्राई कर लेती हूँ। गर्मियाँ हैं तो बस आधे घंटे के लिए कपड़ों को डालना होता है हवा में। अच्छा, आज मैं शेयर कर रही हूँ कि आप Lawn की ड्रेस या कॉटन की ड्रेस को किस तरह से वॉश करें जिससे कि वो लॉन्ग लास्टिंग हो जाएं और उसके कलर भी ख़राब ना हो, कपड़ों में शाइनिंग और सॉफ्टनेस बनी रहे। तो मैं यहाँ पर Lawn का सूट आपको वॉश करके दिखा रही हूँ। इसका जो ट्राउज़र है, जो बॉटम है, वो कॉटन का है। इसी मेथड से आप कॉटन का सूट या Lawn का सूट, कोई भी कपड़ा कॉटन या Lawn का आप वॉश कर सकती हैं और उसको बिल्कुल नया सा रख सकती हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर फिटकरी का एक ये पीस ले लिया है। मेरे पास आज पीसीबी नहीं थी, वरना मैं पीसीबी डालती हूँ। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पर नमक लिया है और एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर फिटकरी को घोल लिया है हाथ से रब कर करके। तो मैं यहाँ पर चेक करा रही हूँ कि बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही अच्छा सा ये सूट है। ये प्योर पाकिस्तानी सूट है जो कि मेरे पास दुबई से आया था। इसकी एम्ब्रॉयडरी देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग है। तो लगता है ना डर के हम जब इसको फर्स्ट टाइम वॉश करते हैं कहीं इसकी कढ़ाई में से कलर ना निकले या डार्क कलर लाइट पे ना आ जाए या कलर आपस में मिक्स ना हो जाए, तो वही सब मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह से अगर आप वॉश करेंगे ना अपना कपड़ों को तो बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे और उनके कलर भी बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे और उसमें कपड़े में जो शाइनिंग होती है, एक चमक होती है नेचुरल सी, वो बनी रहेगी। तो मैं इस जो मैंने ये लिक्विड तैयार करा है, डेढ़ चम्मच मैंने नमक ले लिया है और थोड़ी फिटकरी को मैंने इसमें घोल लिया है। अब इसमें मैं ये सूट डिप कर दूंगी। तो कोशिश करें कि एक ही कलर का कपड़े एक साथ डिप करें, दो तीन कलर के कपड़े एक साथ डिप ना करें। अब मैं इसको आधे घंटे के लिए भिगो दूंगी। टाइम कम है आपके पास तो पंद्रह बीस मिनट के लिए भी भिगो सकती हैं। तो अब मैं दिखा रही हूँ कि फूलों के ऊपर यहाँ तितली आई हुई थी, बड़ा ही अच्छा ये सीन लग रहा था। लेकिन धूप इतनी तेज़ है, गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है, हमारे यहाँ सारे पौधे मुरझा रहे हैं, सब जले जा रहे हैं। इनको मैंने शेड में भी अब रख दिया है तो सब जल रहे हैं। लग रहा है कि कुछ भी पौधे नहीं बचेंगे जैसे जैसे ये मौसम जाएगा। तो वही मैं ये सब देखने आई थी यहाँ पर। धूप बहुत तेज़ है तो चूड़ियों के पानी का भी मैं बार बार चेक करती रहती हूँ, कहीं इनके बर्तन में पानी कम ना हो गया हो, तो उसको मैं सुबह शाम भर रही हूँ। जब चूड़ियाँ पानी पीती हैं बड़ा अच्छा लगता है वो सीन। कभी रिकॉर्ड करा तो आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी। और साथ साथ घर के बाकी काम भी चल रहे हैं, क्लीनिंग भी चल रही है, कुकिंग भी चल रही है। तो गर्मी इतनी ज़्यादा है, बस ये दिल चाहता है कि बस कुछ हल्का हल्का ही बनाएं और हल्का हल्का ही खाएं। लेकिन घर में सबकी चॉइस देखनी पड़ती है, बच्चों की, बड़ों की, कि किसको क्या खाना है। तो सभी कुछ बनना है, सभी कुछ हो रहा है। तो गर्मी के लिहाज से इस टाइम में बनाऊंगी सत्तू, जो कि मेरे घर में सिर्फ मैं और हस्बैंड पीते हैं, बच्चों को भी पसंद नहीं है और पापा भी नहीं पीते हैं। तो यहाँ मैं आज बनाऊंगी गुड़ में। तो सत्तू के लिए पहले मैं गुड़ को भिगो दूंगी पानी में।
और अब मैं चलती हूँ कपड़े की तरफ कि इस कपड़ों को भीगे हुए आधा घंटा हो गया, बहुत ज़्यादा देर भी नहीं छोड़ेंगे। तो देखिए जितना कलर निकलना होता है निकल गया है। ऐसा नहीं कि कलर बिल्कुल नहीं निकलेगा, जो कपड़ों के ऊपर एक अलग सा एक्स्ट्रा कलर होता है वो इसमें निकल गया है। तो अब इस पानी को हम फेंक देंगे और दो तीन बार प्लेन पानी से इसको वॉश कर लेंगे। जब पानी का कलर निकलना बंद हो जाए, मतलब जब व्हाइट पानी हो जाएगा, तब इसको हम डिटर्जेंट में धोएंगे। तो आप इसके लिए कोई लाइट डिटर्जेंट लें तो शैम्पू बेस्ट रहता है। कोई सा भी आप शैम्पू इसके लिए यूज़ कर सकती हैं। अगर आपके पास इजी है, विंटर सीजन है, घर में इजी रखा हुआ है तो इजी से वॉश कर लें, वरना शैम्पू तो सभी के घर में हर टाइम अवेलेबल रहता है। तो इसमें मैंने एक चम्मच के करीब, क्योंकि अभी मुझे एक ही सूट धोना है, तो एक से डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पर शैम्पू को पानी में डिजोल्व कर लिया है। अब अच्छे झाग आ गए, क्योंकि ये सूट वैसे तो गंदे नहीं है कि इसमें कोई दाग धब्बे पड़े हुए हैं जो मुझे ज़्यादा डिटर्जेंट में डाल के इनको रब करना है। बस एक हल्की सी ये होती है, पसीने का वो होता है, स्मेल होती है, वो निकालनी होती है। तो मैंने एक से डेढ़ चम्मच शैम्पू लेके इसको झाग बना ली है। अब इसमें मैं इस सूट को डिप करूंगी और इसको बस पाँच मिनट के बाद इसे डिप रहने के बाद इसको वॉश कर दूंगी। तो इस तरह से आप वॉश करिएगा, कोई भी कपड़ा बिल्कुल नया रहेगा। अगर आपको लगता है कोई दाग धब्बा है तो उसको पकड़ के रब कर दीजिए। मेरे कपड़ों पे कोई धब्बा नहीं था, बिल्कुल साफ थे। तो मैं इसको बस डिप करने के बाद पाँच मिनट के बाद इसको प्लेन वाटर से, जैसे हम नॉर्मल कपड़े धोते हैं उस तरह से वॉश कर दूंगी। इतने में ये गुड़ बिल्कुल अच्छी तरह से घुल गया था। अब इसमें हम सत्तू मिला देंगे। तो मुझे अभी दो ग्लास ही सत्तू बनाने हैं, तो मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा बना के रख लूँगी इसका मिक्सचर। कभी शाम को पीना हुआ तो फिर दोबारा से बना लेंगे। तो मैंने चार चम्मच के करीब यहाँ पर सत्तू को डाल दिया है। तो ये जौ वाले सत्तू हैं, इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से कि इसमें कोई लम्स ना रहे। अब ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो अपने टेस्ट के हिसाब से जितने हमें पसंद है, जितना गाढ़ा पसंद है, इतना हम ग्लास में डाल लेंगे। और इसमें अब बहुत सारी बर्फ़ डालेंगे और साथ में ठंडा पानी डाल देंगे। तो इस तरह से गर्मियों के लिए बड़ा ही रिफ्रेशिंग एनर्जेटिक सा ड्रिंक बनकर तैयार है। बट अफसोस कि आजकल के बच्चे नहीं पीना चाहते और मैं भी नहीं पीती थी। खैर, मैंने बिल्कुल अभी रिसेंटली कुछ साल से ये पीना शुरू करा है, तो पी के बड़ा ही सुकून सा मिलता है। देखिए अब्बू नहीं पीते हैं तो मैंने उनके लिए बना दी है चाय। तो अब हम लोग साथ में बैठकर चाय और सत्तू पियेंगे। <laughs> मैंने कहा था ना कि हमारे यहाँ तो चाय का इतना ज़्यादा क्रेज़ है कि गर्मी में भी चाय ही पी जाती है, मतलब चाय से ही गर्मी को ख़त्म करा जाता है। उसके बाद मैंने प्लेन वाटर से सूट को वॉश कर दिया था। अब ध्यान ये रखना है कि इसको हम बिल्कुल भी धूप में नहीं डालेंगे, इसको हमें शेड में ही सुखाना है। चाहे आप इसको रूम के अंदर, बाथरूम के अंदर कहीं भी सुखा दें। तो मैंने यहाँ पर इसको बाथरूम में ही सुखा दिया है, इसको हैंग कर दिया है। बस इसको अच्छी तरह से झाड़ लेंगे, मतलब सिलवटें कम से कम रहनी चाहिए। सुखाते टाइम ही हम इसकी सारी सिलवटें और सारे जितने भी बल होते हैं वो निकाल दें ना, तो एक अच्छी सी शेप बना रहता है और जो प्रेस है ना वो भी आसानी से हो जाती है।
तो अभी मैंने इसको शेड में सुखा दिया, बस कुछ देर ही सुखाएँगे। जब ये हल्का हल्का नम रहेगा, तब हम फिर उसके बाद इसको फ़ौरन आयरन कर देंगे, वो भी मैं आगे शेयर करूँगी। तो इसके साथ ही अब मैंने गर्मी का खाना बना लिया था। बस यहाँ पर अब मैं भी नहा धोकर फ्रेश हो गई थी, अब हम बैठ के खाना खाएँगे। तो खाने में आज मैंने बनाया है दाल, चावल, थोड़ा सा खीरा मैंने कट कर लिया था और ये मसाले वाले कुरकुरे करेले हैं। बहुत अच्छी लगती है करेले की सब्ज़ी। मैं और हस्बैंड इसको रोज़ाना ही खा सकते हैं दाल चावल या किसी भी सब्ज़ी के साथ, किसी भी दाल के साथ। और ये वही मुरब्बा है आम को जो मैंने लास्ट ईयर बनाया था और साथ में मैं यहाँ पे ब्लैक ऑलिव्स खाऊँगी। तो अब हम सब लोग बैठ के लंच करेंगे, उसके बाद एक पार्सल और आ गया था। तो अभी वही टी शर्ट्स की <laughs> ख़रीदारियाँ चल रही हैं गर्मी के लिहाज से। मैंने लास्ट वीडियो में भी कुछ टी शर्ट आपको दिखाई थी। अब यहाँ पर एक टी शर्ट और आई है तो मैं उसको ओपन ओपन करके देख रही थी। तो इसका भी कलर और डिज़ाइन बहुत प्यारा है। इस बल्कि इसका मुझे कलर ज़्यादा अच्छा लगा। जो लास्ट वीडियो में मैंने शेयर करी थी आप लोगों के साथ टी शर्ट वो भी अच्छा है, अलग है, लेकिन मुझे ये वाली ज़्यादा अच्छी लगी है। जो फैब्रिक है उनका भी अच्छा था और इसका भी अच्छा है। तो मैं यहाँ आपके साथ इसकी डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। तो ये डिज़ाइन मुझे बहुत अच्छी लगी, ये कॉम्बिनेशन बहुत प्यारा है, मेरा वैसे भी फेवरेट है। देखिए, अब यहाँ पर ये सूट थोड़ा सा अभी गीला गीला सा है मतलब बिल्कुल अच्छी तरह से सूखा नहीं है, बिल्कुल ड्राई नहीं हुआ है, जो इसमें कड़कपन है अभी डैम्प है, वरना भी हम, वैसे भी हम जब कॉटन के कपड़े प्रेस करते हैं तो उस पर वाटर स्प्रे करके ही कॉटन के कपड़ों पे आयरन करी जाती है। तो इसको मैंने अभी थोड़ा सा अभी गीला गीला ही था, तभी मैं इस पर आयरन कर दूँगी। और प्रेस ज़रा इत्मीनान से करें, इसके जो नौकें होती हैं उसको संभालते हुए, सिलाई को संभालते हुए और चाक दामन को अच्छी तरह से अंदर से प्रेस करते हुए आयरन करें। तो मैं यहाँ आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो इसको आप गौर से देखें। अगर आप चाहते हैं कि कॉटन के सूट पे या लॉन के सूट पे किस तरह से प्रॉपरली आयरन करें तो मैं उसके लिए भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूँगी अगर आप लोग कहेंगे। तो फिलहाल आप इसको देखें।
ये मैंने बहुत अच्छी तरह से आपको पूरी शर्ट दिखा दी है, कहीं भी कोई कलर नहीं निकला है। कलर के जो सूट के कलर हैं उसमें चमक बरकरार है, शाइनिंग बरकरार है, कलर वैसे के वैसे हैं। सॉफ्टनेस में भी मैंने आपको हाथ लगा लगा के उस सूट की दिखा दी थी कि सॉफ्टनेस भी है। और ये देखिए कॉटन का जो ट्राउज़र है ये भी धुल गया है, कलर बिल्कुल भी फेड नहीं हुए हैं, एज it is बना हुआ है। तो इस तरह से आप लोग भी अपने Lawn के या कॉटन के सूट को वॉश करिए, उनकी केयर करिए, तो इंशाल्लाह बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे वो। आप उसको मतलब बड़ा अफसोस होता है कि एक वॉश में ही कॉटन के या Lawn के कपड़े ख़राब हो जाते हैं, तो इस तरह से वॉश करिएगा, इंशाल्लाह आपके भी अच्छे बने रहेंगे। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, I hope कि आपको पसंद आई होगी।